अगर हम अपने सांस लेने के ऊपर केवल रेस्पिरेटरी सिस्टम पर वीडियो बनाने लगेंगे तो हम इतना ज़्यादा वीडियो बनाएंगे जो हम और ज़्यादा इसके गहराई में चलते चले जाएंगे, क्योंकि सही तरीके से सांस लेना आपकी कई बीमारियों को तुरंत ही खत्म कर सकता है। ये आपको तुरंत ही रिलैक्स कर सकता है, आपके घबराहट, आपके हाइपरटेंशन को तुरंत ही दूर कर सकता है, केवल और केवल सांस लेने की सही विधि। आपको पता है जब आप नाक से सांस लेते हैं तो हमारे नाक में मौजूद हेयर्स और म्यूकस हमारे नाक में आने वाली एयर को फिल्टर करके फेफड़ों में भेजते हैं। नेजल कैविटी हमारे एयर को मॉइस्ट कर देती है, जिससे हमारे फेफड़े को कोई दिक्कत नहीं होती है। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, ये जो हमारे चेहरे पर कई सारी नेजल साइनसेस होते हैं, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे सांस लेने की क्रिया में। देखिए, ये nasal sinuses continuous nitric oxide का निर्माण करते हैं, जो कि निरंतर हमारे सांस के द्वारा फेफड़ों में जाता रहता है। और ये नाइट्रिक ऑक्साइड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे हेल्थ के लिए। ये हमारे शरीर से कोलेस्ट्रॉल के बिल्डअप को रिवर्स करता है, ब्लड वेसल को डायलेट करता है, ब्लड प्रेशर को कम करता है और हमें रिलैक्स और शांत करता है। इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये नाइट्रिक ऑक्साइड। अगर इस पर वीडियो बनाने लगूंगा तो इसकी खूबियां गिनाते गिनाते थक जाऊंगा कि नाइट्रिक ऑक्साइड कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे शरीर के लिए। इसीलिए जब भी सांस लीजिए, नाक से लीजिए, मुंह हमेशा बंद रहे। देखिए, जब हम नाक से सांस लेते हैं तो ये सांस हमारे नेजल कैविटी से होते हुए, फिर फैरिंक्स से होते हुए हमारे इस पोर्शन पर आ जाती है, जहां पर हमारा विंड पाइप और फूड पाइप दोनों का ओपनिंग मिलता है। देखिए, हमारा ये जो फूड पाइप यानी इसोफेगस होता है, इसके ऊपरी ओपनिंग पर एक upper esophageal spinchter होता है, जो कि नॉर्मली रेस्टिंग पोजीशन पर क्लोज रहता है और तब तक नहीं खुलता है जब तक कोई चीज हम स्वैलो नहीं करते हैं, जब तक epiglottis विंड पाइप को ढककर इस स्पिंक्टर को ओपन नहीं कर देता है। देखिए होता क्या है, जब एयर यहाँ पर आती है तो इस स्पिंक्टर से टकराकर हमारे फेफड़े के अंदर चली जाती है, हमारे विंड पाइप से होते हुए, और एयर कभी भी हमारे पेट में नहीं जाती है, हमेशा फेफड़ों में ही जाती है। अब देखिए, अगर हम मुंह से सांस लेने लगेंगे तो हमारे साथ क्या होगा। देखिए, जब हम अपने मुंह से सांस लेते हैं तो हमारा मुंह खुल जाता है, लोअर जॉ नीचे की ओर हो जाता है और हमारी जीभ नीचे की ओर हो जाती है। ऊपर वाला जबड़ा और नीचे वाले जबड़े दोनों पर एक फोर्स लगने लगता है कंटिन्यूअसली, और इस कंटिन्यूअस फोर्स के कारण जो हमारी चीक बोन होती है, दरअसल वो बहुत ज्यादा कमजोर हो जाती है और लंबे समय तक ऐसा करने से फेशियल स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से हो जाता है, थोड़ा सा डिफॉर्म हो जाता है। देखिए, जब हम मुंह से सांस लेने लगते हैं तो ये जो एयर हमारे माउथ में आती है, ये हमारे सलाइवा को सुखा देती है और हमारा सलाइवा क्या करता है कि बाहर से आने वाले पैथोजन से फाइट करके किसी भी इन्फेक्शन से हमें बचाता है। जब हम मुंह से सांस लेते हैं तो होता यह है कि ऐसे व्यक्तियों को कंटिन्यूअस इन्फेक्शन की शिकायत रहती है, क्योंकि जो एयर बाहर से आती है वो फिल्टर हो ही नहीं पाती है, जैसे नाक से सांस लेने पर होता है। प्लस फेशियल स्ट्रक्चर में जो डिफॉर्मिटी आती है वो अलग से। देखिए, ऐसा नहीं है कि अगर हम मुंह से सांस लेने लगेंगे तो एयर हमारे स्टमक में चली जाएगी। स्टमक में एयर तब तक नहीं जाएगी जब तक हम एयर को स्वैलो नहीं करेंगे, जब तक हम एयर को निगलेंगे नहीं। और वो तभी पॉसिबल होगा जब epiglottis विंड पाइप को ढककर इसोफेगस को खोल देगा। इसीलिए मुंह से भी सांस लेने पर एयर हमारे फेफड़े में ही जाएगी, बस अंतर इतना रहेगा कि वो एयर उतनी बेनिफिशियल नहीं रहेगी हमारे हेल्थ के लिए। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आप कुछ नया जान पाए हो जो आपके काम की है। अगर ऐसा है तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करना।